नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका अपने चैनल Haryana Kaushal में। जी हाँ साथियों, हरियाणा कौशल रोजगार निगम पोर्टल पर DDO का नंबर, नेम किस तरह से चेंज करें साथियों, पूरा प्रोसेस बताऊंगा। क्योंकि क्या होता है साथियों कि डिपार्टमेंट के अंदर जब कोई भी एक DDO को एक आईडी दी जाती है साथियों, उसका ट्रांसफ़र भी हो जाता है, उसको दूसरे विभाग में भेज दिया जाता है, लेकिन उसके जो फ़ोन नंबर होता है साथियों और उसका जो नाम होता है उसके नंबर पर बार बार ओटीपी ना जाए, तो इसीलिए आप किस प्रकार से उसको चेंज करें ताकि आप साथियों को परेशानी ना आए। तो इस विषय में कई साथियों ने कमेंट कर करके जानकारी मांगी थी, तो मैं आज उनको बताने की कोशिश करूँगा साथियों। तो आप ये वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लीजिए साथियों। इसका तो पता ही होगा, जैसे हम हरियाणा कौशल रोजगार निगम लिखते हैं साथियों, तो ये देख लीजिए नई वाली यहाँ पे आके नीचे आपको पोर्टल का तो पता ही होगा साथियों कि पोर्टल को किस प्रकार से ओपन करते हैं। तो इसको हम ओपन कर लेते हैं एक बार। यहाँ पर कर लेने के बाद में डिपार्टमेंट लॉगिन पर हम क्लिक कर देते हैं। डिपार्टमेंट लॉगिन पर हम जैसे ही क्लिक करते हैं साथियों, सबसे पहले तो हम यहाँ पे पासवर्ड चेंज पे ये जो पासवर्ड का जो ऑप्शन दिया हुआ है साथियों, इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे हम चेंज पासवर्ड पर क्लिक करते हैं साथियों, तो ये देख लीजिए सबसे पहले यूज़र नेम मांगेगा कि आपका यूज़र नेम क्या था जब हम आईडी पे ओपन करते हैं तो वो वाला, फिर old password, create new password, confirm password. ठीक है साथियों, जैसे हम ये डाल देते हैं साथियों तो चेंज पासवर्ड इसके ऊपर हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं साथियों। ठीक है, जैसे हम चेंज पासवर्ड पे क्लिक करेंगे साथियों तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। आपका जो पासवर्ड है वो वो लागू हो जाएगा साथियों। फिर आपको क्या कर लेना है साथियों, अपने उसी पोर्टल के ऊपर वापस से आके अपने जो लॉगिन है, जो यूज़र नेम है वो वाला, और जो आपने जो नया पासवर्ड बनाया था साथियों वो वाला यहाँ पे डाल देना है साथियों। फिर जैसे ही आप इस लॉगिन के पेज पर क्लिक करेंगे साथियों तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। ये देख लीजिए साथियों, इस तरह से आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा कि आप अपने DDO की आईडी इस प्रकार से डालिए। ये पे कोड साथियों वही डालें जो जैसे आपका कोई डिपार्टमेंट में कोई DDO बनने जा रहा है, जो उसकी पोस्ट पर आया है, तो उसका एम्प्लॉय कोड यहाँ पे डलेगा। एम्प्लॉय कोड को जैसे हम सर्च करेंगे साथियों, ठीक है, फिर उसका फर्स्ट नेम, ठीक है, फिर उसका लास्ट नेम, फिर उसका यानी कि यहाँ पे डेजिग्नेशन किस पोस्ट पर है साथियों, और मोबाइल नंबर। इस मोबाइल नंबर में साथियों आप अपना भी मोबाइल नंबर दे सकते हैं अगर आप वहां पे काम कर रहे हैं तो। जैसे आपको कोई Computer operator हैं और आपको हैंडल करना है तो आप अपना नंबर भी दे सकते हैं, क्योंकि आपके नंबर पर बार बार ओटीपी आता है। जैसे ही हम इसको लॉगिन करते हैं साथियों, डिपार्टमेंट लॉगिन आईडी से उसके ऊपर एक ओटीपी जाता है, तो वो ओटीपी उसके अंदर बार बार डालना पड़ता है। तो इसीलिए उससे छुटकारा पाने के लिए आप अपना खुद से नंबर पूछ के डिपार्टमेंट का जो DDO है उससे पूछ के कि सर मैं मेरा नंबर डाल दूं, तो आप ये यहाँ पे अपना नंबर भी डाल सकते हैं साथियों। फिर अपनी यहाँ पे मेल आईडी डाल देनी है जो डिपार्टमेंट की मेल आईडी है। फिर यहाँ पे उसका एड्रेस डाल देना है जो डिपार्टमेंट का एड्रेस है साथियों। तो फिर इस प्रकार से जैसे आप एड्रेस डालेंगे साथियों, तो यहाँ पे यहाँ पे जो नीचे जो अपडेट डिटेल दी हुई है इसके ऊपर हम क्लिक कर देते हैं साथियों। जैसे हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे साथियों, तो ये देख लीजिए इस प्रकार से आपके सामने एक ओटीपी आएगा आपके फ़ोन पर। वो ओटीपी 10 मिनट तक वैलिड रहेगा। फिर आपको ये अपना ओटीपी डाल देना है साथियों। जैसे ही आप इसके ऊपर ओटीपी डाल देते हैं तो आपके सामने आपके DDO की आईडी जो है वो सक्सेसफुल हो जाती है साथियों। इस प्रकार से वो सक्सेसफुल आपको दिखाएगी और आप अपनी दोबारा से उसी लॉगिन आईडी से और उसी डिपार्टमेंट के जो आपका जो नया जो चार्ज जिस पे आया है डिपार्टमेंट का, तो उसकी आईडी लॉगिन होने लग जाएगी साथियों। तो अब आपको बार बार दूसरे पे ओटीपी नहीं लेना पड़ेगा। इस प्रकार से आप अपनी डिटेल को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत से साथियों के मेरे पास कमेंट आए थे कि किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं, तो आशा करता हूँ कि उनके समझ में आ चुकी होगी। तो साथियों आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप अपने चैनल से जुड़ना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप उससे जुड़ सकते हैं, क्योंकि बहुत से साथी यहाँ पे जुड़े हैं और अपने चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबा सकते हैं, जिससे आने वाली जानकारी आपको मिलती रहे। तो साथियों आपने वीडियो देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।